Hello friends, welcome back with the new video. मेरा नाम है उत्कर्ष और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Upstox की कि Upstox पे account maintenance charges, account opening charges, इसके अलावा इंट्राडे और डिलीवरी के चार्जेस कितने हैं। वैसे भी पहले मैंने एक वीडियो बनाई है इसके रिगार्डिंग, बट Upstox ने हाल ही में अपने चार्जेस भी चेंज किए हैं और जो नए यूजर्स हैं उनके लिए थोड़े चार्जेस का जो बर्डन है वो ज्यादा कर दिया है। जानेंगे क्यों आज के इस वीडियो में, वो सभी बातें मैं आपको बताऊंगा। और जो पुराने यूजर्स हैं उनके लिए चार्जेस तो अभी फिलहाल सेम ही हैं, लेकिन अगर वो भी जानना चाहते हैं कि अभी रिसेंट में Upstox कितना चार्ज ले रहा है तो वो ये वीडियो देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप कोई नए यूजर हैं जो Upstox पे अपना डीमैट अकाउंट ओपन करने की सोच रहे हैं तो आपके लिए यह वीडियो बहुत ही ज्यादा जरूरी हो जाती है, क्योंकि आपको जान लेना चाहिए तो आपको कितना चार्ज पे करना पड़ेगा जब आप ट्रेडिंग करेंगे Upstox के थ्रू। ठीक है दोस्तों, तो चलिए बिना किसी देरी के आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जब हम बात करते हैं Upstox पे ट्रेडिंग करने की, तो सबसे पहले आपको अपना डीमैट अकाउंट ओपन करवाना पड़ेगा। तो यानी कि हम बात करेंगे सबसे पहले अकाउंट ओपनिंग चार्जेस की। तो Upstox पे जो अकाउंट ओपनिंग चार्जेस हैं फिलहाल तो पूरे के पूरे फ्री हैं, यानी कि 0 रुपीज में आपका अकाउंट ओपन किया जा रहा है। तो दोस्तों, अगर हमारा अकाउंट ओपन हो गया है तो हमें Upstox पे अकाउंट मेंटेनेंस चार्जेस पे करने पड़ सकते हैं, क्योंकि आपको पता होगा कई सारे ब्रोकर्स हैं जो कि हमसे अकाउंट मेंटेनेंस चार्जेस लेते हैं, यानी कि जब हम उनका प्लेटफॉर्म यूज करते हैं तो उस प्लेटफॉर्म को यूज करने की फीस हमें थोड़ी तो देनी ही पड़ेगी। कुछ ब्रोकर्स हैं जो कोई भी अकाउंट मेंटेनेंस फीस नहीं लेते हैं, लेकिन अगर हम Upstox की बात करें तो Upstox में यहाँ पर दो केस चलते हैं। सबसे पहला केस ये है कि अगर आपने Upstox पे 21 अगस्त 2021 यानी कि 21 अगस्त 2021 से पहले अपना अकाउंट ओपन किया है, तब आपको वहां पर 75 rupees plus GST account maintenance charges pay करना पड़ेगा, यानी कि 88.5 रुपीज पर क्वार्टर आपको अकाउंट मेंटेनेंस चार्जेस पे करने पड़ेंगे। दूसरा केस ये है कि अगर आपने अपना डीमैट अकाउंट Upstox पे 21 अगस्त के बाद में ओपन किया है, यानी कि आज की डेट पे भी अगर आप Upstox पे अकाउंट ओपन करवा लेते हैं तो Upstox पे आपको लाइफ टाइम के लिए कोई भी अकाउंट मेंटेनेंस फीस नहीं पे करनी है, यानी कि अकाउंट मेंटेनेंस फीस पूरी फ्री ऑफ कॉस्ट है, पूरे 0 रुपीज है। अभी दोस्तों हमने अकाउंट ओपनिंग चार्जेस की भी बात कर ली और अकाउंट मेंटेनेंस चार्जेस की भी बात कर ली। अभी हम बात करेंगे ट्रेडिंग की और इन्वेस्टिंग की। तो जब आप इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं तो जो आपको ब्रोकरेज पे करना पड़ता है वो 0.05% या फिर 20% मैक्सिमम से मैक्सिमम पे करना पड़ता है पर ट्रांजेक्शन। याद रखिएगा, पर ट्रांजेक्शन में कह रहा हूं। इसका कॉन्सेप्ट समझने के लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं। इसमें मैंने बताया है कि सभी ब्रोकर्स आपसे जो ब्रोकरेज लेते हैं और जो चार्जेस लेते हैं वो पर ट्रांजेक्शन लेते हैं। तो आप ये मत समझिएगा कि आप ट्रेडिंग करते रहें करते रहें और आपसे सिर्फ और सिर्फ 20 रुपए का ब्रोकरेज लिया जाएगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। वो 20 रुपए के बदले 100 रुपए भी हो जाता है, 200 रुपए भी हो जाता है। फिर आप सभी लोग डाउट में आ जाते हैं कि यार 20 रुपए बोला गया था, 100 रुपए कैसे हो गया चार्ज, ये धोखाधड़ी कर रहा है। ये कोई धोखाधड़ी नहीं कर रहा है, साफ हर जगह लिखा गया है कि जो ब्रोकरेज पड़ेगा वो पूरा पूरा 20 रुपए मैक्सिमम पड़ेगा पर ट्रांजेक्शन। तो इंट्राडे ट्रेडिंग जब हम करते हैं तो ब्रोकरेज के अलावा जो हमें इंपॉर्टेंट चार्ज देना पड़ता है वो होता है ऑटो स्क्वायर ऑफ चार्जेस। यानी कि जब आप अपनी पोजीशंस को ऑटो स्क्वायर ऑफ टाइमिंग के पहले स्क्वायर ऑफ नहीं करेंगे तब आपको वहां पर auto square off charges pay करने पड़ेंगे। तो Upstox पे जो ऑटो स्क्वायर ऑफ चार्जेस हैं वो पूरे के पूरे 50 रुपीज हैं प्लस जीएसटी, यानी कि 59 रुपीज आपको वहां पर चार्ज पे करना पड़ेगा। तो बेटर तो यही होता है कि ऑटो स्क्वायर ऑफ टाइमिंग से पहले ही हम लोग अपनी पोजीशन को स्क्वायर ऑफ कर लें, तो हमें वहां पर ऑटो स्क्वायर ऑफ चार्जेस नहीं पे करने पड़ेंगे। तो इंट्राडे ट्रेडिंग जब हम करेंगे तो हमारे लिए यही इंपॉर्टेंट चार्जेस हैं। इसके अलावा भी STT charge, clearing transaction charges और सेबी चार्जेस पे करने पड़ते हैं, जो कि सभी ब्रोकर्स पे सेम ही पड़ते हैं। इसके बाद दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हम लोग डिलीवरी ट्रेडिंग की, यानी कि हम लोग अपने शेयर्स को बाय करेंगे, बाय करने के बाद उसे 2 दिन से ज्यादा या फिर जितने समय के लिए भी चाहें तब तक होल्ड करके रखेंगे। तो यहाँ पर भी दोस्तों दो केस अप्लाई होते हैं। सबसे पहला केस ये है कि अगर जिस किसी ने भी अपना अकाउंट 21 सितंबर 2021 यानी कि 21 सितंबर 2021 से पहले ओपन करवाया है तो उसको डिलीवरी में कोई भी ब्रोकरेज पे नहीं करना है, यानी कि उसका ब्रोकरेज पूरा का पूरा 0 रुपीज हो जाएगा। लेकिन अगर आपने 21 सितंबर 2021 के बाद अपना अकाउंट ओपन करवाया है तो डिलीवरी में आपको ब्रोकरेज पे करना पड़ेगा, जो कि है 2.5% और 20 रुपीज मैक्सिमम, जो कि बहुत ज्यादा है। I think कोई भी डिस्काउंट ब्रोकर इतना ब्रोकरेज नहीं लेता है जितना Upstox डिलीवरी पे अपना ब्रोकरेज लेता है, 2.5% और मैक्सिमम से मैक्सिमम 20 रुपीज पर ट्रांजेक्शन। इसको अभी मैं कैलकुलेट करके भी आपको बताऊंगा वीडियो के एंड में कि कितना चार्जेस आपका पड़ सकता है कि अगर आप 1000 रुपए की ट्रेड लेते हैं और एक शेयर बाय करते हैं फिर उसे 1200 में सेल करते हैं तो Upstox पे आपको कितना चार्ज पे करना पड़ेगा वो मैं आपको बताऊंगा। और फिर उसको देख के आप खुद भी कैलकुलेट कर पाएंगे कि अगर आपने कोई ट्रेड ली है और इतने शेयर बाय किए हैं इतनी प्राइस पे और इतने पे सेल किया है तो आपने कितना चार्ज पे किया होगा, वो सारी चीजें आप समझ पाओगे। अभी डिलीवरी में जो हमें एक और इंपॉर्टेंट चार्ज पे करना होता है वो होता है डीपी चार्जेस, यानी कि डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट चार्जेस। सभी ब्रोकर्स आपसे डीपी चार्जेस लेते हैं और अगर Upstox की मैं बात करूं तो Upstox पे आपको 18.5 rupees plus GST DP charge pay करना पड़ेगा, जो कि 21.83 रुपीज निकल के आता है, यानी कि आपको 22 रुपए का डीपी चार्ज पे करना पड़ेगा। डीपी चार्जेस क्या होते हैं, किस तरीके से अप्लाई होते हैं, इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बना रखी है, आप आई बटन पे क्लिक करके ये वीडियो भी देख सकते हैं। तो डिलीवरी में भी ब्रोकरेज और डीपी चार्जेस के अलावा और भी चार्जेस लिए जाते हैं, जैसे कि STT charges, exchange transaction fees और सेबी चार्जेस, जो कि सभी ब्रोकर पे सेम ही है। तो मेन चार्जेस मैंने आपको बता दिए हैं। और दोस्तों Upstox में जब आप फ्यूचर्स में ट्रेड करते हैं तब भी आपको ब्रोकरेज पे करनी पड़ती है, जो कि 0.05% और मैक्सिमम से मैक्सिमम 20 रुपीज की है। इसके अलावा जब आप Upstox में ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं तो वहां पर आपको फ्लैट 20 रुपीज का ब्रोकरेज पे करना पड़ेगा। आपको बाय और सेल दोनों ही टाइम पे 20-20 रुपए का ब्रोकरेज चार्जेस पे करना पड़ेगा, यानी कि जो आपका ब्रोकरेज निकल के आएगा पूरा बाय और सेल के टाइम का दोनों मिला के वो पूरा का पूरा फ्लैट 40 रुपए होने वाला है, चाहे आप 10,000 का ट्रेड लो या फिर चाहे तो आप 1 लाख का ट्रेड लो। तो दोस्तों ये मैंने Upstox का Brokerage Calculator ओपन कर लिया है और अगर आपको भी कैलकुलेट करने हैं अपने चार्जेस अपने ट्रांजेक्शन वैल्यू के अकॉर्डिंगली तो आप वो कैलकुलेट कर सकते हैं। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ठीक है। अभी हम लोग बात करते हैं कि हमने इंट्राडे में, यहाँ पर मैंने इंट्राडे सेलेक्ट कर रखा है, इंट्राडे में एक शेयर खरीदा है और हमने बाय प्राइस डाल दी है 1000 रुपीज, यानी कि 1000 में हम खरीद रहे हैं और उसे सेल कर रहे हैं 1200 में, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें जो ब्रोकरेज पे करनी पड़ेगी वो 1.10 रुपीज पे करना पड़ेगा और जो बाकी के चार्जेस हैं जो सारे और टोटल टैक्स जो हमारा निकल के आएगा वो निकल के आएगा 1.76 रुपीज, यानी कि 1 रुपए 76 पैसे हमको जो टैक्स है वो पे करने पड़ेंगे। तो हमारे पास जो नेट बचेगा वो निकल के आएगा 198 रुपए 25 पैसे, तो 198.25 पैसे हमारा प्रॉफिट हो जाएगा नेट सारे चार्जेस को पे करने के बाद। अभी दोस्तों हम लोग चलते हैं डिलीवरी पे अपने शेयर्स को बाय और सेल करने। तो जब हम अपने शेयर्स को डिलीवरी में बाय कर रहे हैं, वही एक शेयर है और हमने बाय किया है 1000 की प्राइस पे और हमने सेल किया है 1200 की प्राइस पे। यहाँ पर आप देखोगे कि लिखा है ब्रोकरेज इक्वल्स टू 0 रुपीज। तो जो ये कैलकुलेटर इन्होंने प्रोग्राम करके रखा है, ये पहले वाले जो चार्जेस थे 21 सितंबर के पहले जिन्होंने अपना अकाउंट ओपन करवाया उन्हीं के अकॉर्डिंगली यहाँ पर है, यानी कि उन्हें कोई भी ब्रोकरेज पे नहीं करना पड़ता है, इसीलिए जो ब्रोकरेज लिखी है वो 0 रुपीज लिखी है। और टोटल जो चार्जेस निकल के आए हैं वो 2 रुपीज 62 पैसे। इसमें इसके अकॉर्डिंगली जो टोटल जो प्रॉफिट निकल के आएगा नेट प्रॉफिट वो 197 रुपीज 38 पैसे निकल के आएगा, ठीक है। लेकिन जिस किसी ने भी अपना अकाउंट 21 सितंबर 2021 के बाद ओपन किया है उनको साफ साफ मैंने बता दिया कि जो ब्रोकरेज पे करना पड़ेगा वो 2.5% पे करना पड़ेगा। तो अगर आप 1000 रुपए का 2.5% निकालेंगे आएगा आपका 25 रुपए। तो जैसा कि मैंने आपको बताया 2.5% या फिर मैक्सिमम से मैक्सिमम 20 रुपए लिया जाएगा, तो 25 के बजाय आपसे 20 रुपए वहां पर ब्रोकरेज लिया जाएगा। फिर उसके बाद जब आप 1200 का शेयर सेल करने गए हो तब आपको फिर ब्रोकरेज पे करनी पड़ेगी 2.5%, जो कि 25 रुपए से ज्यादा ही आएगी, ऑब्वियस सी बात है। वहां पर भी आपसे फ्लैट कितना ले लिया जाएगा, 20 रुपए। तो आप देखो यहाँ पे हमने बाय के टाइम पे भी 20 रुपए की ब्रोकरेज पे करनी पड़ेगी और जब सेल करेंगे तब भी हमें 20 रुपए की ब्रोकरेज पे करनी पड़ेगी। यानी टोटल जो ब्रोकरेज हमको पे करनी पड़ेगी वो 40 रुपए यहाँ पर ब्रोकरेज पे करनी पड़ रही है, जिन्होंने भी Upstox पे अपना अकाउंट 21 सितंबर 2021 के बाद में ओपन करवाया है। फिर जब डिलीवरी में हम अपने शेयर्स को सेल कर देते हैं तो नेट प्रॉफिट इतना तो नहीं होता है, हमें डीपी चार्ज भी अलग से पे करना पड़ता है, जो कि मैं आपको बता चुका हूँ कि Upstox पे 22 रुपीज का डीपी चार्ज आपसे लिया जाता है। तो दोस्तों I hope आपको सभी चार्जेस क्लियर हो गए होंगे इस वीडियो के रिगार्डिंग या फिर स्टॉक मार्केट के रिगार्डिंग आपका कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे जरूर पूछिएगा।
आपको उसका रिप्लाई जरूर मिलेगा। एंड दोस्तों आपको बता दूं कि मैंने Telegram के ऊपर अपना चैनल बना रखा है जहां पर मैं स्टॉक मार्केट के रिलेटेड जो अपडेट्स होते हैं वो शेयर करता रहता हूं। इसके अलावा स्विंग के रिगार्डिंग या फिर लॉन्ग टर्म रिगार्डिंग जो भी स्टॉक्स मार्केट में एक सही प्राइस पे मिल रहे होते हैं उनको भी मैं शेयर करता रहता हूं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखा है, आप उस पर से क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। I hope आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को जरूर दबाइएगा ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।